नमस्कार दोस्तों, मैं Doctor सोनल रिच्छरिया, Gynaecologist जबलपुर से। अब हम देखेंगे उष्ट्रासन। उष्ट्रासन आपकी थाइस की मसल और आपकी कमर की मसल्स के लिए रहता है। इसमें सबसे पहले आपको वज्रासन में बैठना है, फिर आपको अपने घुटनों के बल खड़े होना है और जो आपकी उंगलियां हैं वो नीचे की तरफ पॉइंट करेंगी, आपकी कमर को सपोर्ट देंगी और जो आपका अंगूठा है वो आगे की तरफ पॉइंट करते हुए कमर को सपोर्ट करेगा और धीरे-धीरे हमें सांस लेते हुए पीछे की तरफ जाना है। अगर आप पूर्ण तरह से स्वस्थ हैं और आप कर सकते हैं तो आप पूर्ण उत्तरासन भी, उत्कटासन भी कर सकते हैं। वो कैसे करेंगे? एक हाथ धीरे से एड़ी की तरफ, फिर दूसरा हाथ धीरे से एड़ी की तरफ और पीछे। इन सभी आसनों में मूल बंध लगाना ना भूलें। हो सके तो ये आसन हमेशा पाँच के संख्या में करें, पर शुरुआत एक या दो संख्या से ही करें। अब हमारा दूसरा आसन आता है। दूसरा आसन मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ, जिसको कैट डॉग पोस्चर कहते हैं, या अगर हम आ, इसमें कहें, हिंदी में कहें तो मार्जरी आसन कहते हैं। ये आसन भी मेनली कमर की मसल्स के लिए ही होता है। इसमें आपके हाथ और घुटनों के बीच की दूरी सेम होनी चाहिए। एक बार आपको जब आप सिर उठाते हैं तब कमर को नीचे की तरफ ले जाना है। जब सिर नीचे करते हैं सांस छोड़ते हुए पूरी कमर ऊपर ले जाना है। अगर आप चाहें तो इसका एक वेरिएशन भी कर सकते हैं जिसमें पाँव को ऊपर उठाना होता है। आपका सिर आगे की तरफ, कमर नीचे की तरफ और पैर अलाइन में। हो सके तो इस पोस्चर को थोड़ी देर मेंटेन रखें। अगर नहीं होता है तो सिर्फ दो सेकंड के लिए दो गिनती तक इसे मेंटेन करके फिर नीचे ले आएं। इसी तरह दूसरे पैर के साथ भी शुरू करें। इसके एक और वेरिएशन में अपोजिट हैंड भी आगे ला सकते हैं। धन्यवाद।